इस चैप्टर में हम तरल से जुड़े हुए एक और मैकेनिकल प्रॉपर्टी के बारे में चर्चा करेंगे, जिसे हम पृष्ठ तनाव या SURFACE TENSION के नाम से जानते हैं। ये SURFACE TENSION क्यों होता है, क्या होता है, इसको जानने के लिए हमें कुछ और कॉन्सेप्ट को समझने की आवश्यकता है। बच्चों, ब्रह्मांड में जितने भी पदार्थ हैं ये सब अणुओं से मिलकर बने हैं और इन अणुओं के बीच में आकर्षण बल काम करता है। और ये आकर्षण बल दो तरीके का होता है, एक ससंजक बल जिसे हम कोहेसिव फोर्स कहते हैं और दूसरा असंजक बल जिसे हम एडहेसिव फोर्स कहते हैं। एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए एक चिकना सरफेस है, उसमें पानी की कुछ बूंद गिरी है, छोटी-छोटी पानी की बूंदें हैं। जब इन छोटी-छोटी पानी की बूंदों को हम पास लाते हैं तो एक बड़े पानी की बूंद का निर्माण करती है। मतलब ये छोटी-छोटी बूंदें मिल जाती हैं और एक बड़ा बूंद बना लेती हैं। ये छोटी-छोटी बूंदें कैसे आपस में मिल जाती हैं? क्योंकि इन पानी के अणुओं के बीच में आपस में अट्रैक्शन बल काम करता है और इसके कारण ये छोटी-छोटी पानी की बूंद मिलकर एक बड़ी बूंद का निर्माण करती है। और यही है ससंजक बल, यानी कि एक ही पदार्थ के अणुओं में जो आकर्षण बल कार्य करता है उसे हम ससंजक बल कोहेसिव फोर्स कहते हैं। को मतलब अपने में ही होना, कोहेसिव फोर्स कहलाता है। अब एक दूसरा उदाहरण लेते हैं। हम कांच की एक नली लेते हैं और उसमें पानी डाल देते हैं। हम देखते हैं वो कांच की नली गीली हो जाती है, भीग जाती है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो कांच के अणु हैं और ये पानी के अणु हैं, ये एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और ये जो आकर्षण है इसे हम असंजक बल के नाम से जानते हैं, एडहेसिव फोर्स। मतलब एक पदार्थ के अणुओं का दूसरे पदार्थ के अणुओं के लिए आकर्षण बल कहलाता है असंजक बल, यानी कि एडहेसिव फोर्स। बच्चों, आपने फेविकॉल की बॉटल या ट्यूब देखा होगा, उसमें लिखा होता है एडहेसिव। अब बताइए फेविकॉल क्या काम करता है? चिपकाने का काम करता है, जोड़ने का काम करता है। जब फेविकॉल से किसी वस्तु को चिपकाया जाता है तो वो आपस में जुड़ जाते हैं, क्योंकि फेविकॉल में ऐसा गुण होता है कि वो दूसरे पदार्थ के अणुओं को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है और इसीलिए फेविकोल का नाम एडहेसिव रखा गया है। इसका मतलब फेविकोल में एडहेसिव फोर्स काम कर रहा है और इसीलिए ही हम फेविकोल को, गोंद को एडहेसिव कहते हैं, जो दूसरे पदार्थ के अणुओं के लिए आकर्षण बल क्रिएट करते हैं।
उत्पन्न करते हैं। अभी हमने कांच की नली में पानी वाला उदाहरण देखा और जाना कि कांच की ट्यूब को पानी गीला कर देता है, पर यदि इस कांच की प्लेट में यदि हम पारा रखते हैं तो पारा इधर-उधर नाचने लगता है, वो अपने आकार को सिकुड़ लेता है, छोटा कर लेता है, बिल्कुल मोती जैसे हो जाता है और उस कांच की प्लेट में इधर-उधर नाचने लगता है। हम उसे पकड़ना भी चाहते हैं तो वो पकड़ में नहीं आता, वो फिसलता है और वो कांच की प्लेट को गीला नहीं करता। आखिर ये पारा भी तो एक तरल है, लिक्विड है, ये कांच की प्लेट को क्यों गीला नहीं करता जब पानी उसी कांच के ट्यूब को गीला कर सकता है? तो, तो इसे समझने के लिए हम दो स्थितियां देखते हैं। यदि सहसंजक बल का मान असंजक मान की तुलना में अधिक हो, मतलब किसी भी पदार्थ में उसके अपने ही अणुओं में आकर्षण बल अधिक होगा, वो दूसरे पदार्थ के अणुओं को भी आकर्षित करेगा, लेकिन दूसरे पदार्थ के अणुओं, अ, के लिए जो आकर्षण बल लग रहा है वो मान कम हुआ, उस कंडीशन में वो उस पदार्थ को गीला नहीं करता। जैसे इस स्थिति में था, मर्क्यूरी ने एक छोटा सा ड्रॉपलेट बना लिया और वो कांच की प्लेट को गीला नहीं कर रहा है, क्योंकि मर्क्यूरी पदार्थ के अणुओं में अपने ही अणुओं के लिए आकर्षण बल अधिक है, इसलिए वो अपने आप को बांध कर एक छोटी गोले के रूप में बना लेता है। और कांच के अणुओं के लिए आकर्षण तो है, लेकिन ये असंजक बल का मान सहसंजक बल की तुलना में कम होता है। अब एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक बर्तन में तेल है, उसके स्वतंत्र पृष्ठ पर यदि हम पानी डालते हैं तो क्या होता है? क्या पानी तेल में मिक्स हो जाता है? कभी नहीं, बल्कि ये पानी तेल की सतह के ऊपर छोटे-छोटे गोले बना लेता है, मतलब हमको पानी की बूंद नजर आती है, ड्रॉपलेट्स दिखाई देते हैं। ये पानी के गोले क्यों बन जाते हैं? क्योंकि पानी के अणुओं के बीच में सहसंजक बल का मान इस पानी और तेल के अणुओं के बीच में जो असंजक बल होता है उसके मान से अधिक होता है, और इसलिए वो अपने में ही आकर्षण उत्पन्न करता है और अपने को ही सिमट कर रख लेता है और एक बूंद का निर्माण कर लेता है। अब चलिए इसका विपरीत उदाहरण लेते हैं। हमारे पास एक पात्र में पानी है और उसके ऊपर हम तेल डालते हैं, तो क्या होता है? क्या तेल की ड्रॉपलेट्स या बूंद आपको नजर आती है? नहीं, ये तेल इस पानी के स्वतंत्र पृष्ठ पर पतली फिल्म की तरह फैल जाता है।
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि तेल के अणुओं के बीच में आपस में जो अट्रैक्शन फोर्स है, यानी सहसंजक बल, उसका मान कम होता है, जबकि इस तेल के अणुओं का इस पानी के अणुओं के साथ अट्रैक्शन फोर्स यानी असंजक बल का मान अधिक होता है और इसीलिए असंजक बल यहाँ पर हावी हो जाता है और इसीलिए ये तेल पानी के स्वतंत्र पृष्ठ पर एक पतली फिल्म बना लेता है। क्या आप लिखते समय इंक पेन का इस्तेमाल करते हैं? जब हम इंक पेन से लिखते हैं तो कागज पर अक्षर उभरते हैं, यानी ये इंक थोड़ा सा फैलता है। ऐसा इसलिए होता है जो इंक के अणु हैं उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स काम कर रहा है, यानी सहसंजक बल, और इंक और पेपर के अणुओं के बीच में भी एक अट्रैक्शन फोर्स काम कर रहा है, यानी असंजक बल। यहाँ पर सहसंजक बल जो इंक के अणुओं के बीच में लग रहा है और असंजक बल जो इंक और पेपर के अणुओं के बीच में लग रहा है, सहसंजक बल का मान असंजक बल की तुलना में कम होता है, इसलिए असंजक बल यहाँ पर हावी हो जाता है और इंक उस पेपर में फैल जाता है। ऐसे ही जब हम चौक से बोर्ड में लिखते हैं, ये सारे उदाहरण इसलिए दे रही हूँ बच्चों क्योंकि इसको आप अपनी डेली लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं, तो हम देखते हैं कि चौक से लिखने पर बोर्ड पर अक्षर उभर कर आते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि चौक में भी अणुओं के बीच में सहसंजक बल है और चौक के अणु और बोर्ड के अणु इनके बीच में असंजक बल है। यहाँ असंजक बल का मान सहसंजक बल की तुलना में अधिक होता है, इसलिए चौक बोर्ड में चिपकते हुए अक्षरों को उभार देता है। ऐसा एक और उदाहरण है जिसे आपने अपने डेली लाइफ में नहीं देखा होगा, पीतल पर निकल की पॉलिश चढ़ाना, जिससे कि पीतल के बर्तन और भी ज्यादा चमकदार हो जाते हैं। पीतल के बर्तनों पर निकल की पॉलिश किस प्रकार चढ़ती है? जो निकल के अणु होते हैं उनके बीच में सहसंजक बल कार्य करता है आपस में, और निकल और पीतल के बीच में असंजक बल कार्य करता है। जब असंजक बल का मान सहसंजक बल की तुलना में अधिक हो जाता है, उस समय ये निकल पीतल के ऊपर एक परत बना लेता है और इस प्रकार से हम पीतल के बर्तनों पर निकल की पॉलिश करते हैं। और इसी प्रकार हमने देखा कि सहसंजक बल और असंजक बल के बीच में यदि असंतुलन होता है, यदि एक बड़ा है एक छोटा है, उस कंडीशन में ही अलग-अलग तरीके के सिचुएशंस उत्पन्न होते हैं।
और इस असंजक बल और ससंजक बल में जो अनबैलेंस है उसके कारण हम एक और निष्कर्ष निकाल सकते हैं। किसी द्रव में किसी ठोस के लिए असंजक बल का मान अधिक होता है ससंजक बल की तुलना में, तो वह उस ठोस को गीला कर देती है। और यदि ससंजक बल का मान असंजक बल की तुलना में अधिक होता है उस ठोस के लिए, तो वो उस ठोस को गीला नहीं कर पाती। इसको समझने के लिए हम एक और उदाहरण ले सकते हैं जो आपने अपने डेली लाइफ में जरूर देखा होगा। बच्चों, आपने कोचाई का पत्ता देखा है? यदि इसमें पानी डालते हैं तो ये कोचाई का पत्ता गीला ही नहीं होता, और यदि इसमें थोड़ा सा पानी डालें तो इस कोचाई के पत्ते पर वो पानी ड्रॉपलेट्स का निर्माण कर लेता है, यानी मोती के जैसा हो जाता है और उस कोचाई के पत्ते में फिसलने लगता है। अब बताइए यहाँ पे कारण क्या है? यहाँ पे पानी के अणुओं के बीच में जो ससंजक बल है वो पानी के अणु और इस कोचाई के पत्ते के बीच में जो असंजक बल था उसके मान से अधिक होगा, इसलिए ये कोचाई के पत्ते को गीला नहीं करता, या यूँ कहे कि पानी उस पर नहीं चिपकता। ये पानी की बूंद और साबुन का बुलबुला ये गोल होते हैं। अब सोचिए ये गोल क्यों होते हैं? यदि हम किसी भी द्रव की स्वतंत्र पृष्ठ को देखें तो ये हमेशा अपने क्षेत्रफल को कम करने का प्रयास करती है और आकृति गोल इसका क्षेत्रफल सबसे कम होता है। इसीलिए ही पानी की छोटी बूंद गोल होती है और साबुन का बुलबुला भी गोल ही होता है, क्योंकि ये स्वतंत्र पृष्ठ अपने क्षेत्रफल को कम करने का प्रयास करता है और एक गोल का रूप ले लेते हैं। और इसी तरह हम देखें कि द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ हमेशा एक तनी हुई झिल्ली की तरह कार्य करता है, यानी स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन की तरह। और इसी खिंचाव को या इसी तनाव को ही हम पृष्ठ तनाव कहते हैं, यानी कि SURFACE TENSION। लेकिन जब हम किसी द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ को देखते हैं तो हमें तो वहां पर कोई तनी हुई झिल्ली नजर नहीं आती और इसलिए हम पृष्ठ तनाव को देख नहीं सकते। लेकिन पृष्ठ तनाव से जुड़े हुए बहुत सारे उदाहरण हैं जिसके आधार पर यह निष्कर्ष निकाला जाता है कि ये, उम, द्रव की स्वतंत्र पृष्ठ हमेशा एक तनाव में रहती है। चलिए इसका एक उदाहरण लेते हैं। हम एक ब्लॉटिंग पेपर में एक सुई रख देते हैं। बच्चों, ब्लॉटिंग पेपर क्या होता है? स्याही सोखता, जिससे हम लोग स्याही को सोखते हैं, या पानी के पास भी उसको लाया जाए तो वो पानी को भी सोख लेता है। इसे हम फिल्टर पेपर भी कहते हैं। अब इस ब्लॉटिंग पेपर के ऊपर हमने पतली सी सुई रखी है और हम इसको एक, उम, ऐसे पात्र में रखेंगे जिसमें ऑलरेडी पानी भरा हुआ है। अब इसे हम इस पात्र के ऊपर द्रव की स्वतंत्र पृष्ठ पर रख देते हैं। क्या होगा? धीरे-धीरे ये स्याही सोखता पानी को एब्जॉर्ब करेगा और फिर ये डेंस हो जाएगा और फिर पानी में डूब जाएगा।
तो इसका मतलब ये है कि उसके ऊपर जो रखी गई सुई थी वो भी पानी के अंदर डूब जाएगी, क्योंकि सुई तो ऑलरेडी डेंस होती है पानी की तुलना में, तो जब भी उसको हम लोग पानी में रखते हैं तो वो डूब ही जाती है। पर यहाँ स्याही सोखता था, इसलिए अभी वो स्याही सोखता के ऊपर रखी गई थी। लेकिन कुछ देर बाद हम देखते हैं स्याही सोखता तो पानी के अंदर सिंक हो जाता है, लेकिन सुई अभी भी उस स्वतंत्र पृष्ठ पर तैरती रहती है। अब सुई इस स्वतंत्र पृष्ठ पर कैसे तैरेगी? क्योंकि जो इसका स्वतंत्र पृष्ठ है वो एक तनी हुई झिल्ली की तरह कार्य करेगा, मतलब वहां पर तनाव उत्पन्न रहेगा और उसी तनाव में ही ये लोहे की सुई भी इस द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ पर तैरती हुई नजर आती है। अब हम एक और उदाहरण लेते हैं। हम सोप सॉल्यूशन लेते हैं, साबुन का पानी, और इसकी पतली सी फिल्म बना लेते हैं। मतलब एक हमने किसी भी चिकनी सतह पर रख दिया जिसकी एक पतली सी फिल्म इस साबुन पानी की होगी, और इसमें हम एक धागा लेंगे और धागा को दोनों छोरों से बांध देंगे और किसी भी टेढ़ी मेढ़ी आकृति का बनाते हुए इसे साबुन के पानी में डाल देते हैं, मतलब जो इसकी पतली सी फिल्म है उस पर डाल देते हैं। अब हम देखेंगे कि जो धागा है इस फिल्म में ऐसी टेढ़ी मेढ़ी आकृति का ही बना हुआ रहेगा। इसका मतलब इस धागे में तनाव लग रहा होगा। ये हमें कब पता चलता है? जब हम इस टेढ़ी मेढ़ी आकृति के बीच वाले जगह में छेद कर देते हैं, यानी जो साबुन की पतली सी फिल्म बनी रहती है उसको हम वहां पर एक सुई के जरिए या फिर किसी आ, वस्तु के जरिए उसमें छेद कर देते हैं। उस समय हम देखते हैं कि ये जो टेढ़ी मेढ़ी आकृति का धागा था वो गोल हो जाता है, क्योंकि इस साबुन पानी में पृष्ठ तनाव रहता है, SURFACE TENSION, और ये SURFACE TENSION पूरे सरफेस पर बराबर चारों तरफ से कार्य करता है और इसके कारण इसका क्षेत्रफल मिनिमम होना चाहता है और ये एक राउंड आकृति ले लेता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी भी द्रव के जो स्वतंत्र पृष्ठ है वो हमेशा तनाव में रहती है और इसी तनाव को ही हम पृष्ठ तनाव कहते हैं। अब इसको परिभाषित कैसे करेंगे? मान लीजिए हम इस द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ में एक लकीर की कल्पना करते हैं, एक लाइन की। अब इसका स्वतंत्र पृष्ठ तनाव में खिंचा हुआ है, इसका मतलब इस लकीर के दोनों ओर लंबवत रूप से बल लग रहा होगा और ये बल लकीर के दोनों ओर बराबर होगा लेकिन विपरीत दिशा में होगा। और इस काल्पनिक रेखा के किसी भी एक ओर हम बल को प्रति एकांक लंबाई में कैलकुलेट करते हैं तो इस स्वतंत्र पृष्ठ का पृष्ठ तनाव ज्ञात किया जाता है। तो इस प्रकार हम SURFACE TENSION को इस तरह से लिख सकते हैं, पृष्ठ तनाव बराबर बल अपॉन लंबाई।
जहां पर L हम ले रहे हैं, ये हमने काल्पनिक रेखा ली थी और ये जो बल कैलकुलेट कर रहे हैं ये प्रति एकांक लंबाई के लिए यदि हम कैलकुलेट करें तो पृष्ठ तनाव ज्ञात कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखा जाए पृष्ठ तनाव बराबर होता है बल अपॉन लंबाई। अब यदि L बराबर वन लेती हूँ तो उस कंडीशन में पृष्ठ तनाव F के बराबर हो जाता है, यानी बल के बराबर होता है। तो इस प्रकार हम SURFACE TENSION को परिभाषित कर सकते हैं कि साम्य अवस्था में यदि द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ पर एक काल्पनिक रेखा खींची जाए जिसकी लंबाई एक हो, इकाई हो, तो उसके एक ओर कार्य करने वाले लंबवत बल को हम पृष्ठ तनाव कहेंगे और यह बल इस पृष्ठ पर स्पर्श रेखीय रूप से कार्य करेगा। मतलब जैसा पृष्ठ होगा उसी पर ही स्पर्श करता हुआ ये बल कार्य करता है और यह बल ही पृष्ठ तनाव के बराबर होता है। अब आइए देखते हैं इसका मात्रक क्या होगा। एफ का मात्रक होता है न्यूटन और लंबाई का मात्रक मीटर, तो न्यूटन अपॉन मीटर। और यदि हम सीजीएस पद्धति में देखें तो डाइन अपॉन सेंटीमीटर लिखेंगे। इसका विमीय सूत्र क्या होगा? बल का विमीय सूत्र M L T minus two और लंबाई का एल, तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं M L zero T minus two. अब पृष्ठ तनाव के इस फॉर्मूले को जानने के बाद चलिए इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
प्रश्न, पानी में तैरती एक सुई की लंबाई तीन सेंटीमीटर है। सुई को पानी के तल से ऊपर उठाने के लिए सुई के भार के अतिरिक्त कम से कम कितना बल लगाना पड़ेगा? T बराबर 7.2 न्यूटन प्रति सेंटीमीटर। इस प्रश्न में दिया गया है L बराबर तीन सेंटीमीटर, SURFACE TENSION पृष्ठ तनाव T बराबर 7.2 न्यूटन प्रति सेंटीमीटर। यहाँ पर लंबाई और पृष्ठ तनाव दोनों में मात्रक देखें तो सेंटीमीटर है, इसलिए यहाँ पर हम कैलकुलेशन करते समय कोई कन्वर्शन नहीं करेंगे और इसे डायरेक्ट सूत्र में रखेंगे। सूत्र अनुसार होता है T बराबर F upon two L या F बराबर T into two L. सुई के दोनों ओर पानी का पृष्ठ है, अतः पानी के पृष्ठ के सुई के साथ संपर्क की लंबाई टू एल होगी, इसलिए हम लिख सकते हैं F equal to seven point two into two into three और इसे जब हल करेंगे तो हमें मिलेगा 43.2 न्यूटन।
किसी भी द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ में ये तनाव क्यों रहता है, इसका कारण क्या है?
इसको समझाने के लिए वैज्ञानिक लाप्लास ने आणविक सिद्धांत दिया, यानी कि मॉलिक्यूलर थ्योरी। इसके अनुसार यदि हम किसी लिक्विड के अणुओं को देखें तो वो एक दूसरे से चिपके हुए नहीं रहते, बल्कि कुछ दूरी पर रहते हैं और इन अणुओं के बीच में ससंजक बल कार्य करता है। मतलब ये एक ही लिक्विड के अणुओं के बीच में कार्य करने वाले बल को हम ससंजक बल कहते हैं और ये इन अणुओं के बीच में निरंतर कार्य करता रहता है। लेकिन जैसे ही इन अणुओं के बीच की दूरी को बढ़ाते जाएं तो ये ससंजक बल का मान कम होने लगता है और एक दूरी पर आकर ये ससंजक बल का मान शून्य हो जाता है। यानी कि एक निश्चित दूरी के बाद दो अणुओं के बीच में ससंजक बल का मान जीरो होता है, यहाँ पर कोई बल कार्य नहीं करता। तो जितने दूरी तक ये ससंजक बल प्रभावी रहता है उसे हम कहते हैं आणविक परास, यानी कि मॉलिक्यूलर रेंज। और इसी मॉलिक्यूलर रेंज के अंदर ही ये ससंजक बल कार्य करता है। और द्रवों के लिए ये molecular range 10 to the power minus nine metre की कोटि का होता है। यानी कि यदि किसी लिक्विड के अंदर एक अणु को केंद्र मानकर 10 to the power minus nine metre की त्रिज्या का एक गोला खींचते हैं तो इस गोले के अंदर जितने भी अणु होंगे वो इस केंद्र वाले अणु पर ससंजक बल लगाएंगे। मतलब इस गोले के अंदर ही ससंजक बल कार्य करेगा। और जैसे इस गोले के बाहर हम देखते हैं तो इस गोले के बाहर स्थित अणु इस केंद्र में स्थित अणु में कोई भी बल नहीं लगा पाएंगे, या यूं कहें ससंजक बल का मान शून्य होगा। तो इस प्रकार का एक गोला हम तैयार कर सकते हैं जिसके अंदर ये ससंजक बल कार्य कर रहा हो, और इसे हम कहते हैं स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस, और हिंदी में कहते हैं आणविक प्रभाव का गोला। मतलब इसके अंदर ही अणुओं का प्रभाव महसूस होता है। और ये प्रभाव किस रूप में होता है? आकर्षण बल के रूप में, जिसे हम ससंजक बल के नाम से जानते हैं। इस आणविक प्रभाव के गोले के अंदर, यानी कि स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस के अंदर जो ससंजक बल कार्य कर रहा है उसके कारण पृष्ठ तनाव कैसे उत्पन्न होता है, इसको समझने के लिए हम एक लिक्विड लेते हैं और इस लिक्विड के अंदर चार अलग-अलग स्थितियों में बिंदु कंसीडर करते हैं और उन बिंदुओं पर मान के चलते हैं एक एक अणु स्थित है। वैसे द्रव में तो पूरे अणु भरे हुए हैं, पर हम स्पेसिफिकली इन चार बिंदुओं को लेकर पहले स्टडी करते हैं। ये चार बिंदु है पी क्यू आर एस। अब यहाँ पे 10 to the power minus nine metre की जो कोटि है उसके रेंज का, यानी कि उतनी त्रिज्या का हम एक गोला बनाते हैं, यानी कि हम यहाँ पे आणविक प्रभाव का गोला बनाते हैं इन चारों बिंदुओं पर स्थित अणुओं के लिए। अब हम बात करते हैं इस P बिंदु के अणु के लिए।
इसके जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस के अंदर जितने भी अणु होंगे वो इस P बिंदु के अणु पर सहसंजक बल लगाएंगे और इस चित्र अनुसार हम देख सकते हैं कि ये सहसंजक बल सभी दिशाओं में बराबर रूप से कार्य कर रहा है इस गोले के अंदर, और एक बल के विपरीत जस्ट हमको दूसरा बल भी मिल रहा है जो बराबर होगा मान में और दिशा में विपरीत होगा। इस प्रकार हम इस बल को देखेंगे तो इसमें हर बल के विपरीत एक दूसरा बल भी मिलेगा और इस गोले के अंदर यदि हम परिणामी बल, नेट बल की बात करें तो वो शून्य होगा। तो जो P बिंदु का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है उसके अंदर सहसंजक बल का मान शून्य होगा। अब बात करते हैं हम इस आर बिंदु की। इस आर बिंदु के लिए भी हमने एक स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बनाया, त्रिज्या हमने वही ली, आणविक परास यानी ten to the power minus nine metre की कोटि का। इस आर बिंदु के लिए जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बन रहा है ये पृष्ठ के निकट है, जो इस लिक्विड का स्वतंत्र पृष्ठ हमने लिया था ये उसके पास में है। और यहाँ पर भी इस गोले के अंदर हम देखें तो सभी दिशाओं में बल कार्य करेगा और इसलिए इस गोले के अंदर भी नेट बल का मान शून्य होगा। अब हम इस की बिंदु पर स्थित अणु की बात करते हैं। यहाँ पर भी हमने एक स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बनाया और यहाँ हम देखेंगे कि ये जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है इसमें अणुओं की संख्या नीचे अधिक है ऊपर की तुलना में, और इस तरह से यहाँ हम देखें तो नेट बल के डायरेक्शन नीचे की ओर होगी, क्योंकि ऊपर स्थित अणुओं की संख्या कम है नीचे स्थित अणुओं की तुलना में, और इसीलिए ऊपर के डायरेक्शन में कार्य करने वाला कम होगा नीचे के डायरेक्शन में कार्य करने वाले बल के, और इसीलिए जो परिणामी बल लगेगा वो नीचे के डायरेक्शन में लगेगा। अब हम इस एस बिंदु की बात करते हैं। इस एस बिंदु में जो स्थित अणु है उसके लिए हमने जो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बनाया है, ये स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस आधा द्रव के बाहर है और आधा द्रव के अंदर, और आधा भाग द्रव के बाहर स्थित होने के कारण ऊपर पे कोई भी बल कार्य नहीं करेगा। जितना भी बल है वो नीचे के डायरेक्शन में कार्य कर रहा है, मतलब अणुओं को नीचे के डायरेक्शन से आकर्षण बल प्राप्त हो रहा है, और इसलिए यहाँ पर इस गोले के अंदर नेट डायरेक्शन ऑफ फोर्स देखें तो वो नीचे की ओर होगी। और इस प्रकार यदि हम स्वतंत्र पृष्ठ की बात करें तो वहां पर जितने भी अणु स्थित हैं वहां पर नेट बल का डायरेक्शन नीचे की ओर होगा। इस तरह से हम देखें कि जब हम स्वतंत्र पृष्ठ से नीचे की ओर बढ़ते हैं आणविक परास की दूरी तक, वहाँ पर इन अणुओं में नीचे की डायरेक्शन में आकर्षण बल कार्य करता है। मतलब सहसंजक बल जो इन अणुओं में कार्य कर रहा है उसकी दिशा, परिणामी बल की दिशा नीचे की ओर होगी। और जैसे ही हम आणविक परास से और आगे बढ़ते हैं नीचे की ओर, तो वहाँ पर ऐसा स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस मिलता है जहाँ पर परिणामी बल का मान शून्य हो जाता है। तो इस प्रकार हम देखें कि ये जो, अ, दूरी है स्वतंत्र पृष्ठ से इस आणविक परास तक की, जहाँ पर नेट बल, परिणामी बल नीचे की ओर कार्य कर रहा है, इसे हम एक विशेष नाम से जानते हैं। इसे हम पृष्ठीय फिल्म यानी कि सरफेस फिल्म का नाम देते हैं। और इस पृष्ठीय फिल्म में ही जितने भी अणु होंगे उसमें नेट बल नीचे की ओर कार्य कर रहा होगा। इसका मतलब ये है कि जो पृष्ठीय फिल्म है वो असंतुलन की स्थिति में रहेगा, लेकिन जैसे ही हम इस पृष्ठ से गहराई की ओर बढ़ते हैं द्रव में, तो वहाँ पर नेट बल शून्य होगा, मतलब नीचे द्रव संतुलन की स्थिति में होगा। और हम जानते हैं कि जब ऊर्जा अधिक होगी तभी वहाँ पर असंतुलन की स्थिति होगी, और जब ऊर्जा न्यूनतम होती है या शून्य होती है उस समय संतुलन की स्थिति होती है। तो इस प्रकार इस द्रव में देखें तो नीचे की ओर स्थितिज ऊर्जा कम होगी, जबकि ये पृष्ठीय फिल्म पर, सरफेस फिल्म पर ऊर्जा अधिक होगी। और द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ संतुलन में हो, इसीलिए उसकी ऊर्जा कम होनी चाहिए। यहाँ पर यदि हम देखें तो जो नीचे के अणु हैं, यदि उसको नीचे से ऊपर ले जाया जा रहा है, जैसे हम पृष्ठीय फिल्म की बात करें तो यहाँ पर नेट बल नीचे की ओर कार्य कर रहा है और हम अणु को नीचे से ऊपर की ओर ले जा रहे हैं। तो अब इस सहसंजक बल के आकर्षण बल के विरुद्ध ऊपर ले जाने के लिए अणु में कार्य करना होगा और यह कार्य ही इन अणुओं की स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होती है। और इस प्रकार हम कहें कि पृष्ठीय फिल्म की अपनी एक स्थितिज ऊर्जा होती है और पृष्ठीय फिल्म की स्थितिज ऊर्जा अधिकतम होती है, क्योंकि जब हम नीचे की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम होगी क्योंकि यहाँ पर द्रव संतुलन की स्थिति में है। और जब अणु को हम ऊपर ले जाते जा रहे हैं, हम देख रहे हैं कि यहाँ पर, अ, इस आकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ रहा है, तो यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा अधिकतम होगी और इसीलिए यहाँ पर असंतुलन की स्थिति बनी रहेगी। और यदि संतुलन की स्थिति लानी हो पृष्ठ में, इसका मतलब स्थितिज ऊर्जा के मान में कमी होनी चाहिए।
और स्थितिज ऊर्जा के मान में कमी तभी आएगी जब पृष्ठ पर अणुओं की संख्या कम होगी। और इस पृष्ठ पर अणुओं की संख्या कब कम होगी? जब इस पृष्ठ का क्षेत्रफल कम होगा। और इसीलिए किसी भी द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ हमेशा एक तनी हुई झिल्ली की तरह कार्य करता है, क्योंकि वहां पर तनाव उत्पन्न हो जाता है उस पृष्ठ के क्षेत्रफल को कम करने के लिए, और इसी तनाव को ही हम कहते हैं पृष्ठ तनाव, जिसे हम इंग्लिश में SURFACE TENSION के नाम से जानते हैं। और इसी पृष्ठ तनाव के कारण, SURFACE TENSION के कारण ही इसकी स्वतंत्र सतह हमेशा क्षेत्रफल को कम करने का प्रयास करेगी। अब मान लीजिए इस स्वतंत्र पृष्ठ के क्षेत्रफल को बढ़ाना हो तो इस पृष्ठ तनाव बल के विरुद्ध कार्य करना होगा, और यह किया गया कार्य ही इस स्वतंत्र पृष्ठ की स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होता है, और इसे हम पृष्ठीय ऊर्जा या फिर सरफेस एनर्जी के नाम से जानते हैं। तो यदि सरफेस एनर्जी को परिभाषित करें हम, तो यह पृष्ठीय फिल्म के प्रति एकांक क्षेत्रफल में संचित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा कहलाती है, क्योंकि हम ये भी जानते हैं कि नीचे से अणुओं को इस पृष्ठ तक लाने में इस सहसंजक बल के विरुद्ध कार्य किया जा रहा है, और यह कार्य ही इसमें स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो रही है। और दूसरे शब्दों में हम पृष्ठीय ऊर्जा को इस प्रकार भी परिभाषित कर सकते हैं कि पृष्ठीय फिल्म के प्रति एकांक क्षेत्रफल में वृद्धि करने के लिए किए गए कार्य को पृष्ठीय ऊर्जा कहेंगे। पृष्ठीय ऊर्जा को मान लीजिए हम S से दर्शाते हैं, तो S बराबर होता है कार्य बटे क्षेत्रफल। यह कार्य इस स्वतंत्र पृष्ठ के क्षेत्रफल में वृद्धि करने के लिए किया गया है। अगर हम क्षेत्रफल में वृद्धि को डेल्टा ए लेते हैं, कार्य को W लिखते हैं, तो S बराबर होता है W अपॉन डेल्टा A। और यह पृष्ठीय ऊर्जा अलग-अलग, अ, लिक्विड्स के लिए अलग-अलग होती है। इसका मात्रक क्या होता है? कार्य का मात्रक है जूल और क्षेत्रफल का मात्रक है मीटर स्क्वायर। तो पृष्ठीय ऊर्जा का मात्रक होगा जूल प्रति मीटर स्क्वायर। अब इसका विमीय सूत्र देखते हैं। जूल के लिए हम लिखते हैं M L two T minus two और मीटर स्क्वायर के लिए हम लिखेंगे एल स्क्वायर। जैसे L square L square cancel हो जाएगा तो ये होगा M L zero T minus two. इस प्रकार हमने पृष्ठीय ऊर्जा का फॉर्मूला देखा, इसका मात्रक देखा और विमीय सूत्र देखा। तो चलिए बच्चों, इसी पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
प्रश्न, एक बड़ी बूंद को समान आकार की n छोटी बूंदों में विभक्त किया जाता है। किए गए कार्य के लिए सूत्र व्युत्पन्न कीजिए।
मान लो बड़ी बूंद की त्रिज्या r है और उसे r त्रिज्या की n छोटी बूंदों में विभक्त किया जाता है, तब बड़ी बूंद का आयतन बराबर n into छोटी बूंदों का आयतन, क्योंकि यहाँ पर जो बूंद का आयतन है वो समान ही रहेगा, क्योंकि उसी आयतन के पानी से ही छोटी बूंदों का निर्माण हो रहा है। एक गोल का आयतन होता है four by three pi r cube, तो यहाँ पर हम सूत्र रखेंगे तो हमें मिलेगा four by three pi r cube, जहाँ कैपिटल आर हमने बड़ी बूंद की त्रिज्या ली थी, बराबर n into four by three pi r cube, जहाँ स्मॉल लेटर are छोटी बूंद की त्रिज्या है, और इन दोनों पक्षों से फोर बाई थ्री पाई काटने पर हमें मिलेगा आर क्यूब बराबर एन आर क्यूब, और यहाँ से आर क्यूब बराबर आर क्यूब अपॉन एन, और दोनों पक्षों का घन मूल लेने पर हमें मिलेगा r equal to r upon n power one by three. बड़ी बूंद का पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर होगा, जबकि छोटी बूंद का पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर होगा। और यहाँ पर n छोटी बूंदें हैं, इसलिए हम इसे n से गुणा कर देंगे यदि हम n छोटी बूंदों का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना चाहते हैं। इस प्रकार n into फोर पाई और इस r के जगह हम लिखेंगे r upon n power one by three और स्क्वायर है तो स्क्वायर लगाएँगे। इसे सॉल्व करने पर हमें मिलेगा four pi n r square upon n to the power two by three, और इसे सॉल्व करेंगे तो मिलेगा four pi n power one by three into r square. क्षेत्रफल में वृद्धि डेल्टा ए बराबर होगा four pi n to the power one by three r square minus four pi r square. जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा four pi r square bracket के अंदर एन पावर में one by three minus one. अतः किया गया कार्य W बराबर होता है SURFACE TENSION इंटू क्षेत्रफल में वृद्धि। क्षेत्रफल में वृद्धि हम ज्ञात कर चुके हैं, T यहाँ पर SURFACE TENSION है, तो हम लिखेंगे किया गया कार्य W बराबर T into four pi r square bracket के अंदर n power one by three minus one, और इसे जब सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा four pi T R square bracket के अंदर n के पावर में one by three minus one. और यही एक बड़ी बूंद को n छोटी बूंदों में बांटने में किए गए कार्य का सूत्र है, जहाँ पर T इस द्रव का पृष्ठ तनाव है।
प्रश्न, तार के एक आयताकार छल्ले पर 4 सेंटीमीटर इंटू पाँच सेंटीमीटर की साबुन की एक फिल्म बनी है। 4 सेंटीमीटर इंटू पाँच सेंटीमीटर लिखा है, इसका मतलब एक आयताकार फ्रेम है जिसकी लंबाई एवं चौड़ाई यहाँ पर दी गई है। यदि फिल्म का आकार 4 सेंटीमीटर इंटू सिक्स सेंटीमीटर कर दिया जाए तो इस क्रिया में किए गए कार्य की गणना कीजिए। मतलब अब इस आयताकार फ्रेम की लंबाई और चौड़ाई में हम वृद्धि कर रहे हैं। साबुन के घोल का पृष्ठ तनाव three into ten to the power minus two newton upon metre है। अब इसे सॉल्व करने के लिए हम देखते हैं फिल्म का प्रारंभिक क्षेत्रफल 4 सेंटीमीटर इंटू फाइव सेंटीमीटर है, इसका मतलब 20 सेंटीमीटर स्क्वायर है। अगर इसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हम लिखेंगे 20 into ten to the power minus four metre square. Film का अंतिम क्षेत्रफल 4 centimetre into six centimetre equal to 24 centimetre. अब इसे भी मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो ये होगा 24 into ten to the power minus four metre square. पृष्ठ के क्षेत्रफल में वृद्धि यदि हम डेल्टा ए से दर्शाते हैं तो ये अंतिम क्षेत्रफल माइनस प्रारंभिक क्षेत्रफल होगी, लेकिन ये फिल्म का निर्माण कर रही है और इस फिल्म में दो स्वतंत्र पृष्ठ होंगे, इसलिए यहाँ पर जब हम क्षेत्रफल में वृद्धि ज्ञात करेंगे तो इसे 2 से इंटू करेंगे क्योंकि यहाँ पर दो स्वतंत्र पृष्ठ होंगे, इसलिए हम लिखेंगे 2 इंटू ब्रैकेट के अंदर 24 into ten to the power minus four minus twenty into ten to the power minus four और सॉल्व करने पर हमें मिलेगा 8 into ten to the power minus four metre square. किया गया कार्य W बराबर होता है T into delta A। अब SURFACE TENSION का मान प्रश्न में दिया गया है 3 into ten to the power minus two into क्षेत्रफल में वृद्धि है 8 into ten to the power minus four. इसे सॉल्व करेंगे तो मिलेगा 24 into ten to the power minus six joule और 2.4 into ten to the power minus five joule. और इस प्रकार हम इस प्रश्न में किए गए कार्य की गणना करेंगे।